नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. कंगना रनौत को तो जानते ही होंगे आप। मैडम इन दिनों इतनी परेशान है कि पूछिए मत। बरसों बाद एक फिल्म हाथ लगी थी, वो भी बंबई में नहीं चेन्नई में। सब्जेक्ट भी शानदार था, तमिल राजनीति की धुरंधर मरहूम जयललिता। लेकिन कंगना की इस फिल्म का कूड़ा हो चुका है। यह फिल्म न तो रुपया कमा सकी और न ही नाम, न ही किसी ने तारीफ की। नतीजा चार बार के नेशनल अवार्डी को दिन में ही तारे नजर आ रहे हैं, क्योंकि ओटीटी प्लेटफॉर्म के जमाने में जब एक्टर्स के पास काम ही काम है, तब कंगना रनौत फाइव स्टार बेरोजगारों में शुमार हो चुकी हैं। कोई भी बड़ा डायरेक्टर उनके साथ काम नहीं करना चाहता, कोई भी बड़ा प्रोड्यूसर उन पर पैसा नहीं लगाना चाहता। लिहाजा दर्द में डूबी कंगना राम राम चिल्ला रही है। लेकिन मैडम कंगना का दर्द उतना ही नहीं है। कंगना का बड़ा दर्द यह है कि ऋतिक रोशन के साथ लफड़े के मामले में गीतकार जावेद अख़्तर ने उनको बहुत अच्छे तरीके से लपेट लिया है। आपको याद हो तो सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद स्टार पुत्रों को लेकर एक बहुत बड़ी बहस शुरू हो गई थी। रिपब्लिक टीवी पर बैठकर कंगना ने आरोप लगाया था कि जावेद अख़्तर ने उनको बुलाकर धमकाया था कि एक बड़े स्टार के खिलाफ जाने का अंजाम अच्छा नहीं होगा। कंगना ने 19 जुलाई 2020 को अर्णब गोस्वामी को यह इंटरव्यू दिया था। इस पर जावेद अख़्तर चले गए कोर्ट, और जब से जावेद अख़्तर कोर्ट गए हैं, सम्मान के नाम पर जान दे देने वाली कंगना रनौत का कंठ सूखा हुआ है। पहले तो उन्होंने जावेद अख़्तर के मानहानि के नोटिस पर गौर भी नहीं किया। लगा कि जावेद अख़्तर कवि आदमी है, कहां केस मुकदमों के चक्कर में पड़ेंगे, कहां लंबा खींचेंगे। लेकिन जावेद अख़्तर ने जब नोटिस नोटिस खेलना शुरू किया तो कंगना भाग खड़ी हुई। उन्होंने जज के सामने कहा कि मिलॉर्ड, मेरा तो इस कोर्ट पर से भरोसा ही उठ गया है, मेरा केस कहीं और ट्रांसफर कर दीजिए। जी हां, सही सुना आपने। जिस कोर्ट में मुकदमा चल रहा था उस कोर्ट पर से ही भरोसा उठ गया है कंगना का। मतलब कोर्ट कचहरी को भाजपा समझ रही हैं मैडम कंगना रनौत। अब जरा पूरे मामले को ठीक से समझिए। मुंबई के metropolitan magistrate R R Khan Javed Akhtar की शिकायत पर सुनवाई कर रहे थे। अख्तर ने आरोप लगाया है कि एंकर अर्णब गोस्वामी के साथ अपने साक्षात्कार में कंगना रनौत ने उनकी बेदाग प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाया है। कंगना ने हर मुमकिन कोशिश की कि उन्हें अदालत के चक्कर न काटने पड़े, लेकिन कोर्ट के सख्त रवैये के बाद कंगना को खुद पेश होना ही पड़ा। अदालत ने 14 सितंबर को कंगना को पेशी से अंतिम छूट दी थी। उनके वकील ने कहा था कि वो अस्वस्थ हैं और कोविड के लक्षण दिख रहे हैं। इस पर कोर्ट ने कहा था ठीक है, लेकिन अगर वो फरवरी 2021 में जारी समन की तारीख पर पेश होने में नाकाम रही तो वो गिरफ्तारी वारंट जारी करेंगे। नतीजा, कंगना को कोर्ट में पेश भी होना पड़ा और जज साहब को तमीज से झुककर सलाम भी करना पड़ा। इसी बात से कंगना भड़की हुई है कि हमको कोर्ट कैसे बुला लिया। आप तो जानते ही हैं कि कंगना मुसलमानों से कितनी नाराज रहती हैं, ऊपर से मजिस्ट्रेट भी मुसलमान। ये अलग बात है कि कंगना को अपना मुकदमा लड़ने के लिए मुसलमान वकील पर तो भरोसा है, लेकिन मुसलमान जज पर नहीं है। कहती हैं हमारा विश्वास उठ गया है। उनके वकील रिजवान सिद्दीकी ने सवाल उठाया कि जमानती और कंपाउंडेबल और गैर संज्ञेय अपराध में कंगना रनौत की पेशी की जरूरत क्यों है, लेकिन इस अदालत ने कई मौकों पर कहा है कि उनके खिलाफ वारंट जारी किया जाएगा, इसलिए वो इस अदालत के साथ सहज नहीं है। कंगना का इस अदालत के प्रति विश्वास उठ गया है। अब दूसरी तरफ देखिए कि जावेद अख़्तर के वकील एक हिंदू हैं, उनका नाम है जय भारद्वाज। उन्होंने दलील दी कि कंगना हर सुनवाई पर अजीबो गरीब कारण लेकर आ जाती हैं। इसके बाद मामले की सुनवाई 15 नवंबर तक के लिए स्थगित कर दी गई। और सुनिए, मैडम कंगना रनौत ने देखा कि जावेद अख़्तर के आरोपों पर वो बुरी तरह से फंस गई हैं, तो उन पर एक जबरदस्त आरोप अलग से जड़ दिया। चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के सामने धारा 200 के तहत अलग से एक याचिका लगाकर जावेद अख़्तर पर जबरन वसूली और आपराधिक धमकी का आरोप लगा दिया। कंगना ने दावा किया है कि जावेद अख़्तर ने ऋतिक रोशन के साथ उनके झगड़े के दौरान उन्हें और उनकी बहन रंगोली चंदेल को दुर्भावनापूर्ण इरादे और गुप्त मकसद से अपने घर बुलाया। रनौत ने कहा कि अख्तर ने उन्हें आपराधिक रूप से डराया और कहा कि सार्वजनिक छवि खराब करने के लिए उसे ऋतिक से माफी मांगनी चाहिए। इतना ही नहीं, कंगना ने आरोप लगाया है कि जावेद अख़्तर ने उन पर ऋतिक के समर्थन में अनुकूल बातें कहने के लिए दबाव बनाया। कंगना ने जावेद अख़्तर के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तिरासी, तीन सौ चौरासी, तीन सौ सत्तासी, पाँच सौ तीन, पाँच सौ छह और पाँच सौ नौ के तहत कार्रवाई की मांग की है। जज साहब ने इस शिकायत को भी जावेद अख़्तर के मुकदमे के साथ ही जोड़ दिया है। मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट दोनों याचिकाओं पर 1 अक्टूबर को सुनवाई करेंगे।
अब सुनिए कि कैसे कंगना रनौत अदालत में पेश होने से भागती फिर रही हैं। जावेद अख़्तर की याचिका पर 1 फरवरी 2021 को मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने सीआरपीसी की धारा 204 के तहत रनौत के खिलाफ सुनवाई शुरू की थी और समन जारी करके कंगना रनौत को 1 मार्च को पेश होने का निर्देश दिया, लेकिन कंगना पेश नहीं हुई। जज साहब ने फिर से समन जारी किया, कंगना फिर पेश नहीं हुई। इससे नाराज होकर जज साहब ने 27 जुलाई को आखिरी मौका देते हुए कंगना को व्यक्तिगत तौर पर पेश होने से छूट दी। अदालत ने उनके वकील को कंगना की पेशी सुनिश्चित करने को कहा अगली सुनवाई पर, और कहा कि अगर कंगना नहीं पेश होती हैं तो जावेद अख़्तर कंगना के खिलाफ वारंट जारी करने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके पहले कंगना अंधेरी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की अदालत में चल रहे मुकदमे को रद्द करवाने के लिए बॉम्बे हाईकोर्ट पहुंच गई थी, लेकिन 9 सितंबर को हाईकोर्ट ने कंगना को जबरदस्त झटका दे दिया। हाईकोर्ट ने रनौत की याचिका को यह कहते हुए रद्द कर दिया, खारिज कर दिया कि शिकायतकर्ता का संज्ञान लेते समय केवल प्रक्रियात्मक अनियमितता उसे राहत देने का आधार नहीं हो सकती है। हाईकोर्ट ने देखा कि मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने मानहानि के कथित अपराध की सुनवाई शुरू करते हुए रनौत को अदालत में तलब करने से पहले अपना दिमाग लगाया और सभी पहलुओं पर विचार किया था। अब नया ड्रामा, कंगना कह रही हैं कि मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की अदालत पर उनको विश्वास ही नहीं है, कहीं और भेजिए मुकदमा। जावेद अख़्तर ने 19 जुलाई 2020 को इंटरव्यू चलने के बाद ही कहा था कि माफी मांग लो और बात खत्म कर लो, लेकिन कंगना नहीं मानी। जावेद अख़्तर ने 4 महीने इंतजार करने के बाद नवंबर 2020 में अंधेरी के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट में आपराधिक मानहानि का मुकदमा दर्ज करा दिया। अख्तर ने अपनी शिकायत में कहा कि वो एक सेल्फ मेड मैन है जो 4 अक्टूबर 1964 को 27 रुपए, 2 जोड़ी कपड़े और कुछ किताबें लेकर मुंबई पहुंचा था। तब वो 19 साल के थे। उन्होंने रनौत पर रिपब्लिक टीवी पर अपने इंटरव्यू में उन्हें बदनाम करने का आरोप लगाया। अख्तर का दावा है कि 57 मिनट तक चले इंटरव्यू में रनौत अर्नब गोस्वामी के सामने बिना किसी सबूत या व्यक्तिगत जानकारी के राजपूत की मौत के आसपास की परिस्थितियों पर अपनी राय देती हुई दिखाई दे रही हैं। यह अनावश्यक रूप से शिकायतकर्ता के नाम को एक असंबद्ध संवेदनशील मामले में घसीटने, शिकायतकर्ता को परोक्ष रूप से धमकी देने के समान है, जो फिल्म बिरादरी का एक अत्यंत सम्मानित सदस्य है। हर तरफ से हारी कंगना अब कोर्ट पर ही अविश्वसनीय हो जाने का आरोप लगा रही हैं। मेरी मां ऐसे मामलों के लिए बिहार की मगही जुबान में एक बड़ी जोरदार कहावत कहती हैं, सुपुआ तो सुपुआ चलनियों दूसे जेमे 72 छेद। मतलब सूप को छोड़िए, छलनी भी शिकायत कर रही है कि सूप में बहुत सारे छेद हैं।
इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाइए। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब, और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो। नमस्कार।